हेलो एवरीवन, आज मैं बताऊंगी द्रौपदी मुर्मू की जीवनी के बारे में। तो द्रौपदी मुर्मू एक भारतीय राजनेता है और अभी भारतीय जनता पार्टी ने उनका नाम राष्ट्रपति चुनाव के लिए बतौर राजग एनडीए उम्मीदवार प्रस्तावित किया है। वे पूर्व में ओडिशा सरकार में मंत्री और झारखंड की राज्यपाल रह चुकी है। ओडिशा के जनजाति बहुल जिले मयूरभंज के एक सुदूर गांव में एक जनजातीय परिवार में जन्मी द्रौपदी राजनीति में आने से पहले एक सामान्य क्लर्क और शिक्षिका के रूप में कार्य कर चुकी है। श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में भारतीय जनता पार्टी के साथ अपने राजनीतिक यात्रा की शुरुआत की थी। ओडिशा के रायरंगपुर जिले की पार्षद बनी और फिर भाजपा के अनुसूचित जनजाति मोर्चा की प्रदेश अध्यक्ष। वे दो बार राज्य विधानसभा में बतौर बीजेपी विधायक चुनी गई और राज्य सरकार में बतौर मंत्री भी कार्य किया। उन्हें ओडिशा विधानसभा में सर्वश्रेष्ठ विधायक का पुरस्कार भी प्राप्त हुआ था। द्रौपदी मुर्मू का निजी जीवन संघर्ष और दुखों से भरा रहा, लेकिन सार्वजनिक जीवन में वे अनगिनत ऊंचाइयां छूती रही। पति और दो दो नौजवान पुत्रों को खोने के बावजूद वे समाज सेवी में डटी रही। झारखंड की पहली महिला राज्यपाल और किसी भी भारतीय प्रदेश की पहली जनजातीय महिला राज्यपाल बनकर उन्होंने कीर्तिमान स्थापित किया। द्रौपदी मुर्मू के परिवार में उनकी पुत्री इतिश्री मुर्मू बैंक कर्मचारी और दामाद गणेश हेम्ब्रम है, जो कि एक रग्बी खिलाड़ी है। और द्रौपदी मुर्मू के निजी जीवन, पूरा नाम द्रौपदी मुर्मू, जन्म तिथि 20 जून उन्नीस सौ अंठावन, जन्म स्थान बेदापोसी गांव मयूरभंज ओडिशा, पार्टी का नाम भारतीय जनता पार्टी, शिक्षा स्नातक ग्रेजुएट किए, व्यवसाय शिक्षक, समाजसेवी, राजनेता। उनके पिता का नाम विरंची नारायण टुडू, जीवन साथी का नाम है स्वर्गीय श्यामचरण मुर्मू, जीवन साथी का व्यवसाय बैंक कर्मचारी थे। संतान दो पुत्र एक पुत्री। रोचक तथ्य उनका है, द्रौपदी मुर्मू झारखंड राज्य के राज्यपाल का पद संभालने वाली पहली महिला है। वे किसी भी भारतीय राज्य की पूर्णकालिक राज्यपाल बनने वाली पहली जनजातीय महिला भी है। भारत की पहली आदिवासी राष्ट्रपति बनी। सबसे कम उम्र की राष्ट्रपति होने का रिकॉर्ड भी उनके नाम दर्ज हुआ। राजनीतिक घटनाक्रम 2015 द्रौपदी मुर्मू को झारखंड राज्य का राज्यपाल नियुक्त किया गया। 2009 में वे रायरंगपुर से भाजपा के टिकट पर दोबारा विधायक निर्वाचित हुई। 2006 में श्रीमती द्रौपदी मुर्मू भारतीय जनता पार्टी के अनुसूचित जनजाति मोर्चा की ओडिशा प्रदेश अध्यक्ष बनी। 2002 द्रौपदी मुर्मू को ओडिशा सरकार में मत्स्य एवं पशुपालन विभाग में राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार बनाया गया। 2000 में रायरंगपुर विधानसभा क्षेत्र से पहली बार भाजपा के टिकट पर विधायक चुनी गई और नवीन पटनायक के नेतृत्व वाली तत्कालीन बीजद भाजपा सरकार में स्वतंत्र प्रभार की राज्य मंत्री भी नियुक्त हुई। उन्नीस सौ संतानवे में ओडिशा के रायरंगपुर जिले की पार्षद चुनी गई। वे इस जिला परिषद की उपाध्यक्ष भी बनी। पूर्व इतिहास उन्नीस सौ चौरानवे में Aurobindo integral education centre Rairangpur Odisha में बतौर शिक्षक कार्य करना शुरू किया। उन्नीस सौ तिरासी में ओडिशा सरकार के अधीन सिंचाई विभाग में बतौर कनिष्ठ लिपिक कार्य करना आरंभ किया। उन्नीस सौ उनासी में द्रौपदी मुर्मू ने रमा देवी महिला विश्वविद्यालय ओडिशा से स्नातक की उपाधि प्राप्त की। और उनकी उपलब्धियां, द्रौपदी मुर्मू को वर्ष 2007 में ओडिशा विधानसभा द्वारा सर्वश्रेष्ठ विधायक के रूप में नीलकंठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। और आप लोग को वीडियो अच्छी लगी तो please like and subscribe my YouTube channel and share ज़रूर करें।